दोस्तों, आज की कहानी है बहू तो पहले मेरे पति को खा गई और अब मेरे बेटे को भी खा गई। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंच सके हर नया वीडियो। आसमान में गरजते बादलों को देख गोमती समझ गई कि इंद्र देवता कभी भी अपनी कृपा बरसा सकते हैं। तो उसने चंपा और जमुना को कहा कि वे जल्दी जल्दी हाथ चलाकर फसलों की कटाई पूरी कर ले और खुद भी तेजी से हंसिया चलाने लगी। तभी उसने देखा कि उसका पड़ोसी मुरली उसकी तरफ ही दौड़े चले आ रहा था। हाँफते हुए उसका हाथ पकड़कर बोला, सासी जल्दी घर चलो, किशन भैया को कुछ हो गया है। किशन तो शहर गया था बीज लेने। फिर सोचती हुई गोमती ने हंसिया खेत में फेंका और तेज कदमों से अपने घर दौड़ पड़ी। बीच आंगन में अपने जवान बेटे की लाश देखी तो वह पछाड़ खाकर गिर पड़ी। एक महिला ने उसके चेहरे पर पानी के छींटे डाले तो वह होश में आई और छाती पीट कर रोने लगी। पति के पास बैठी उसकी बहू भी अपना असमय मांग उजड़ने का मातम मना रही थी। वहां बैठी महिलाओं में से एक ने कहा, ऐसा दुख भगवान किसी को न दे। पहले पति और अब बेटा। बहू ने तो अभी तक पति का सुख देखा भी न था। ये घाव तो कभी नहीं भर पाएगा। समय बहुत बलवान है बहिनी, वह हर घाव भर देता है। दूसरी महिला बोली, गोमती जब ब्याह करके इस घर में आई थी तो मुश्किल से बारह बरस की थी। ठीक से साड़ी भी संभाल नहीं पाती थी। सास जेठानियों के बीच रहकर ही उसने सब कुछ सीखा था। समय के साथ वह दो बच्चों की मां बन गई। बच्चे बड़े होने लगे तो परिवार के सदस्य एक एक करके उसका साथ छोड़ते चले गए। पति रामकिशन अपनी पुश्तैनी जमीन पर खेती करते और वह घर संभालती। बेटा किशन बहुत होशियार था।
उसने शहर जाकर कृषि विश्वविद्यालय से एग्रीकल्चर की पढ़ाई की और वापस अपने गांव आकर खेती में अपने पिता का हाथ बटाने लगा। उसने बेटी कृतिका को भी इंटर तक की शिक्षा दिलवाई और उसका ब्याह करके अपनी एक जिम्मेदारी से मुक्त हो गई। सब कुछ अच्छा चल रहा था कि एक दिन रामकिशन खेत से जल्दी घर लौट आए। पत्नी से बोले कि एक कप चाय बना दो, सिर बहुत भारी लग रहा है। गोमती चाय लेकर आई तो पति का हाथ ठंडा देखा। उनकी पथराई आंखों को देखकर वह समझ गई कि अब उसे अकेले ही परिवार को संभालना है। अब वह खुद भी खेत पर जाने लगी। साल भर बाद उसने बेटे का ब्याह कर दिया। माँ बेटे खेती करते और बहू घर संभालती। साल बीतते बीतते बहू ने खुशखबरी सुनाई तो गोमती को लगा कि अब सब दुख दूर हो गए हैं। एक दिन किशन बीज खाद लाने शहर की मंडी में गया हुआ था। वहां से लौटते वक्त उसकी मोटरसाइकिल एक ट्रक से टकरा गई और गोमती ने अपने आंसू पोंछे और दोनों बाहें फैलाकर बहू को हृदय से लगा लिया। अब दोनों के दुख एक थे। वह अकेले दिन भर खेतों में करती और घर पर बहू का भी ख्याल रखती। नौ माह बाद उसकी बहू ने एक चांद जैसी बेटी को जन्म दिया। आस पड़ोस वाले कहने लगे, सोरा होता तो खेत संभालता, सोरी तो दूजे घर चली जाएगी। गोमती अंदर तक तिलमिला गई थी। तभी उसने फैसला कर लिया कि अपनी पोती को खूब पढ़ाएगी और एक दिन इन्हीं लोगों के मुख से मेरी पोती के लिए वाह शब्द निकलेगा। गोमती की पोती वंशिका स्कूल जाने लगी। वह पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद की प्रतियोगिता में भी इनाम जीतती तो गोमती उसे काजल का टीका लगाकर बुरी नजर से बचा लेती थी। छुट्टी के दिन वंशिका अपनी दादी के साथ खेतों पर जाती, मिट्टी के साथ खेलती और खेती करने के तरीकों को सीखती। उसे ऐसा करते देख गांव के बच्चे उसे चिढ़ाते। उसने रोते हुए अपनी दादी से कहा तो गोमती बोली, उनकी बातों पर कान न देना, खेतों में काम करते देख इन लोगों ने तो हमको भी बहुत परेशान किया था।
फिर एक दिन वंशिका ने अपनी दादी से कह ही दिया, मैं भी आपके और पापा की तरह एक किसान बनूंगी। गोमती तो यही चाहती ही थी। बहू से बोली, देख लेना बहू, तेरी बेटी हमारी सभी गांवों को भर देगी। बार बारहवीं का रिजल्ट आते ही वंशिका ने उसी कॉलेज में दाखिला लिया और बीएससी एग्रीकल्चर की पढ़ाई की, जहां से उसके पिता ने डिग्री हासिल की थी। हालांकि वंशिका के लिए ये चार साल की पढ़ाई इतनी आसान न थी। एक साल बारिश कम होने से फसल बर्बाद हो गई थी। वंशिका के कॉलेज के फीस में रुपए कम पड़ गए थे। तब गोमती ने अपने जेवर गिरवी रख दिए थे, लेकिन पोती की पढ़ाई में रुकावट नहीं आने दिया। लोगों ने तो तब भी उसे ताने दिए थे। फिर वंशिका ने जब पूरे कॉलेज में टॉप किया तब उन्हीं लोगों ने उसे अपने हाथों में उठा लिया था। घर आकर वंशिका अपने खेतों पर अपनी शिक्षा का प्रयोग करने लगी। उसकी कद काठी बिल्कुल अपने पिता की तरह थी। वह जब खेत में ट्रैक्टर चलाती तो गोमती अपनी बहू से कहती, ये तो हमारा किशनवा है। और तब वंशिका की मां अपनी बेटी की बलैया लेते नहीं थकती। वंशिका की मेहनत रंग लाई। नई तकनीकी का उपयोग करने से उसके खेतों का पैदावार दुगुना तिगुना होने लगा। उसने कस्बे के अनेक किसानों को भी कृषि की नई तकनीकी से अवगत करवाया। वंशिका की प्रसिद्धि आस-पास के गांवों में भी होने लगी। एक दिन अखबार में खबर छपी कि गणतंत्र दिवस पर वंशिका को यंग महिला कृषक पुरस्कार से नवाजा जाएगा। साथ में उसकी फोटो भी छपी थी। खुशी के मारे गोमती और उसकी बहू के तो पैर जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। किशन के असमय मृत्यु का जो दुख उनके मन में था, वंशिका ने अपने परिश्रम से उसे दूर कर दिया था। कस्बे के स्कूल के वार्षिकोत्सव में वंशिका को विशेष अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया। लोगों ने खूब तालियां बजाई। सबने उसकी प्रशंसा के पुल बांधे। उपस्थित अतिथियों की भीड़ में से एक ने कहा, किसी ने सच ही कहा है कि समय हर घाव भर देता है। वंशिका बिटिया ने अपनी मेहनत और लगन से किशन की कमी को पूरी कर दिया है।